Hello friends, welcome to my channel vba Fun. और आज फिर हम देख रहे हैं स्टूडेंट मैनेजमेंट फी software, जिसमें हमने क्या-क्या ऐड किया है, आइए उसके बारे में बात करते हैं। तो पहले क्या है कि यहाँ पे एक Listbox आपको दिखेगा जिसमें सारे स्टूडेंट का डाटा आपको दिखेगा। अब इसमें और एडिशनल हुआ था कि हम इसमें एक नए स्टूडेंट को अगर इनरोल करना है तो हम कैसे इनरोल करेंगे उसके बारे में बताया है, जहां पे हम फोटो को ऐड भी करेंगे। उसके अलावा मान लो कि जो हमारा एग्जिस्टिंग स्टूडेंट है और हमने किसी यूजर को ये राइट दे रखा है कि वो उसके डाटा को देख सकता है, तो आपको उसके लिए एडिट सेक्शन में जाना पड़ता था, यहां जाके आपको देखना पड़ता था। लेकिन अब उस चीज को हमने बदल दिया है। अब आप जैसे ही इस पे डबल क्लिक करेंगे तो आप यहां से भी उस डाटा को केवल देख सकते हैं, आप यहां पे भी इस डाटा को एडिट नहीं कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि इसमें क्या-क्या चीज हुआ है और कैसे कैसे बदला गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
Unlock the power of VBA.
और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम एक Student Fee Management सिस्टम बना रहे थे जो कि छोटे-छोटे स्कूलों के लिए बहुत ही उपयोगी है। अब इसमें क्या-क्या था इसके बारे में हम डिटेल में आपको पिछले दो तीन वीडियो में बता चुके हैं, लेकिन लास्ट सैटरडे को हमने एक वीडियो डाला था इसमें कुछ चेंजेज करने के लिए, लेकिन अब पता नहीं किस कारण से हमारा जो ये वीडियो है ये डिलीट हो गया है यूट्यूब से। और जब मैंने यूट्यूब से पूछा तो उन्होंने बोला कि यहाँ पे कोई कंटेंट आईडी क्लेम है इस पे लगा हुआ। मुझे तो समझ में नहीं आया कि ये क्यों हुआ, क्योंकि अगर आप यहाँ देखो तो जो डाटा है यहाँ पे कोई ऐसा डाटा नहीं है कि किसी से मैच करेगा, यानी किसी के कंटेंट को कॉपी करने का अगर कोई कहता है तो आप मुझे बताओ इसमें कहाँ पे कोई चीज कॉपी होगा। बट यहाँ पे जो नाम था वो नाम हमने केवल यूज किया था, वो भी एक डम्मी था, मैंने कुछ कुछ लिखकर नाम डाल दिया था, किसी का एग्जैक्ट नाम भी नहीं डाला था। खैर कोई नहीं, अब जो होना था वो तो हो गया, लेकिन इस बार हमने क्या किया है, नाम को भी मैंने मास्क कर दिया है, father name, address, phone, contact, everything हमने मास्क कर दिया है, राइट। तो इसके बाद भी अगर कुछ होता है तो मेरे हाथ में कुछ नहीं रहेगा, क्योंकि इसके बारे में मेरे पास बहुत सारा रिक्वेस्ट आया था कि स्कूल के लिए मुझे रिसीट फी मैनेजमेंट का कोई software बना के दीजिए, तो हम उसी के कारण इस वीडियो को बना रहे थे। तो खैर कोई नहीं, अब मैंने जो बना लिया था लास्ट वीडियो जो मैंने अपलोड किया था, अब उसे हम दोबारा तो नहीं डाल सकते, बट इसमें हमने क्या-क्या चेंज किया है और क्या-क्या फैसिलिटी ऐड किया है इसमें, इसके बारे में हम आपको बताएंगे।
और रही बात इसके प्रोसेस को, तो मैं थोड़ा आपको बताऊंगा, साथ में इस इसके फाइल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और जो जो चीजें हमने चेंज किया है, जो हम आपको बताएंगे, उसको आप थॉरोली देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि यहाँ पे ये कैसे बना है, राइट। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। इसमें सबसे पहले क्या था कि यहाँ पे जितने भी हमारे स्टूडेंट फादर नेम है, इस पे जब हम डबल क्लिक कर रहे थे तो आपको पता होगा कि यहाँ पे हम किसी नए स्टूडेंट को इनरोल नहीं कर रहे थे। तो उसके लिए हमने क्या किया था कि जब आप एडिट पे जाएंगे तो यहाँ पे आप कोई नया आइटम ऐड भी कर सकते हैं और अपडेट भी कर सकते हैं। तो इसके पहले वाले वीडियो में हमने बताया था कि अपडेट कैसे करना है, लेकिन अगर हमें ऐड करना है, नया ऐड करना है, तो उसके लिए क्या करना था, हमने यहाँ एक बटन डाला था। अब इस बटन पे क्लिक करने पे ये डायरेक्ट आपके एडिट वाले सेक्शन पे ले जाएगा, जहां पे सारे कंट्रोल को ये ब्लैंक कर देगा। अब इसमें कोड क्या लिखा है तो चलिए हम बता देते हैं। तो इसमें हमने कोड लिखा है, यहाँ पे आप देखेंगे उस फॉर्म में जितने भी कंट्रोल है सबको क्लियर कर देगा, राइट। तो क्लियर करने के लिए हमने एक लूप चलाया और लूप में उस कंट्रोल का जो नाम है उसको एम्प्टी कर दिया। उसके बाद जो हमारा इमेज है, हमने यहाँ पे आप देखेंगे, आप देखेंगे यहाँ पे हमने इमेज भी ऐड किया है। इस ये इमेज अगर खाली करना है तो हमें क्या करना होगा, इसको लोड करना होगा ब्लैंक के साथ। तो इसीलिए हमने यहाँ पे इसे लोड पिक्चर किया है ब्लैंक के साथ। उसके बाद रिसीव लिस्ट, जिसमें कि हमारे रिसीव लिस्ट है वो क्लियर हो जाएंगे। और उसके बाद me dot E T X T one, ये क्या है, ये बेसिकली आपका यहाँ पे जो ये रजिस्ट्रेशन आईडी है, इसमें एक नया आईडी आना चाहिए। जो नया आईडी कैसे आएगा, तो जो सीट में आप ये रजिस्ट्रेशन आईडी देख रहे हैं इसका मैक्सिमम वैल्यू निकालेंगे। तो इसके मैक्सिमम वैल्यू निकालने के लिए हमने क्या किया कि me dot E T X T one equal to worksheet function dot max sheet one range A to A. A to A में हमने मैक्स निकाला और प्लस वन कर दिया। उसके बाद यहां पे कर दिया मल्टी पेज टू, यानी डायरेक्ट वो कहाँ जाएगा, यानी देखिए यहाँ पे जब हम इस पे क्लिक कर रहे हैं तो ये मल्टी, मल्टी पेज वैल्यू वन पे आ रहा है, लेकिन जब हम इस पे क्लिक कर रहे हैं तो डायरेक्ट ये मल्टी पेज टू पे आ रहा है। मतलब टू क्यों मैं बोल रहा हूं, क्योंकि देखो ये जो वन होता है ये जीरो होता है, ये टू है वन है, और ये पेज थ्री जो हुआ ये टू हुआ, इसलिए मैं यहाँ पे बोल रहा हूं। अपडेट करने का तो मैंने लास्ट वीडियो में बता रखा था। अगर मुझे इसमें ऐड करना है तो ऐड करने के लिए सेव बटन में हमने चेंजेज क्या किए थे, देखिएगा इसमें सब कुछ सही है, सब कुछ सही है, बस केवल हमने यहां पर चेंज किया है। अगर आप लास्ट वीडियो देखेंगे तो यहां पे हमने किया था फाइंड स्टूडेंट डॉट रो किया था, राइट। लेकिन अब हम रो को हटा के यहां पे फाइंड किए हैं, देन हम क्या किए हैं उसे अगर उसे मिल जाता है रिकॉर्ड, जो आईडी है, रजिस्ट्रेशन आईडी अगर मिल जाता है, तब तो उसी रो को अपडेट कर देगा, राइट। और अगर नहीं मिलता है तो वो यहाँ पे एक नए रो में जाके ऐड हो जाएगा और बाकी सब सेम एज इट इज जो पहले था वही है। बस इसमें और क्या ऐड किया था कि लोड पिक्चर हो जाए साथ में। तो जो लोड पिक्चर का प्रोसेस मैंने पिछले वीडियो में बताया है, सेम मेथड यहाँ पे भी रहेगा, राइट। उसके बाद तो ये आपने देखा ही था। अब यहाँ ऐड करने में, अब यहाँ पे एक जो दूसरा हमने चेंज किया था वो यहाँ पे किया था कि हमने कहा था कि व्यू जब करेगा तो वो यहाँ पे तो देख सकता है, लेकिन रिसीट का डिटेल देखना चाहे तो वो कैसे दिखेगा। तो हमने यहाँ पे किया था कि आप यहाँ पे भी डबल क्लिक करके देख तो सकते हो, बट इसमें कोई एडिट नहीं कर सकते हो। अब यहाँ पे जैसे हम एडिट कर रहे हैं तो आपके मन में सवाल होगा कि ये तो आपने एडिट कर दिया, ये रुका कैसे, तो कोई भी चेंज कर देगा। लेकिन ऐसा नहीं है, मैंने इसे एडिट तो कर दिया, लेकिन हम इसे सेव कैसे करेंगे, क्योंकि जैसे ही हम इसे बंद करेंगे, क्योंकि सेव बटन यहाँ पे नहीं है, अब जैसे ही हम इसे बंद करेंगे और दोबारा खोलेंगे तो फिर वही डाटा आएगा। और एडिट सेक्शन में हमने जाकर क्या किया है, अब इसके लिए हमने क्या किया है कि जब ये, चलिए इस पे चलते हैं। अब इसके लिए हमने क्या किया है, इसके लिए बहुत ही सिंपल है, इसको समझने के लिए थोड़ा एडिट वाले सेक्शन को समझते हैं, उसके बाद आप आराम से इसे बना सकते हैं। तो एडिट पे चलिए, मान लीजिए कि यहाँ पे हमने डबल क्लिक किया तो इसमें एक चीज और ऐड कर दिया था, ऐसे मैंने नाइरेशन के बारे में ऐड किया था, राइट। तो यहाँ पे क्या था, यहाँ पे भी थोड़ा सा हमने चेंज किया था। वो क्या चेंज किया था, चलिए इस कोड में चलते हैं कि जब हम इस पे डबल क्लिक कर रहे थे तो ये क्या क्या आ रहा था, केवल आ रहा था डेट और अमाउंट, नाइरेशन नहीं आ रहा था, जो कि हम Listbox से ही उठा रहे थे। तो हम Listbox में एक कॉलम एडिशनल ऐड किए थे नाइरेशन के लिए। आप सीट में देखेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे हमने एक नाइरेशन का फील्ड बढ़ाया था, राइट। अब इसे बढ़ाने से क्या फायदा हुआ कि हमें बार-बार सीट में नहीं आना पड़ेगा। क्यों? अब यहाँ पे देखो आप, इस वाले Listbox में हमने टोटल कॉलम अब कितना कर दिया, चार। इसमें क्या-क्या ऐड किया था, इसमें हमने ऐड किया था रिसीट आईडी, अमाउंट, डेट और एक नया कर दिया नाइरेशन। पहले हमारा था अमाउंट ड्यू और रिसीट आईडी, लेकिन जैसे ही ये तीसरा एक और बढ़ाया हमने तो उसमें हमने नाइरेशन भी ऐड कर दिया। उससे क्या है, जब हम इस पे डबल क्लिक करें तो क्या हो, आप देखिए यूजर फॉर्म में ये सारे आइटम चले जाएंगे, राइट। और हमने आपको बताया था कि ये सारा कोड किस लिए था कि जब हम वहां पे अपडेट वगैरह कर देंगे तो फिर से हमारा Listbox अपडेट हो जाएगा। तो इसके बारे में लास्ट वीडियो में हमने डिटेल से बता रखा है। अब उसके बाद इसमें ऐड किया था कि फोटो ऐड करने के लिए, ये जो ऐड फोटो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे अगर मुझे कोई दूसरा फोटो ऐड करना है तो हम कैसे ऐड करेंगे, तो इसके बारे में बहुत ही, जैसे कि बहुत सारे वीडियो में मैंने ऐसे बता रखा है, लेकिन मैं आपको बता दूं इसको करना क्या है।
यहाँ पे एक कंट्रोल देख रहे हैं, ये पहले वीडियो में बताया था मैंने। इसमें क्या हो रहा है कि जो सीट में फाइल पाथ है, यहाँ पे जो फाइल पाथ है ये वाला, ये क्या हो रहा है, यहाँ पे कॉल हो रहा है। और जब यहाँ पे कॉल हो रहा है तो इसमें क्या हो रहा है, पिक्चर लोड हो रहा है। तो हम जब ऐड फोटो कर रहे हैं तो इसमें एक फाइल डायलॉग ओपन कर रहे हैं और हम कह रहे हैं कि केवल जेपीजी फाइल ही आना चाहिए, राइट। और जब फाइल आ जाएगा तो हमने एक चीज और रेस्ट्रिक्शन लगाया है कि मल्टीपल फाइल आप सेलेक्ट नहीं कर सकते हो। उसका जब हमारा फाइल सेलेक्ट हो जाए तो हमें क्या हो, ई टी एक्स टी फिफ्टीन में जो हमने सेलेक्ट किया है उसका फाइल पाथ चला जाए। उसके बाद इमेज टू पिक्चर में लोड पिक्चर हो जाए। लेकिन अगर आप इसे यहाँ पे गए, हम यहाँ पे एडिट में गए और यहाँ पे ऐड फोटो करके कि हम कोई दूसरा फोटो ऐड कर देते हैं और हम सेव नहीं करते हैं और बैक करते हैं। अब दोबारा इस पे जाएंगे ना तो फिर से हमारा वही फोटो रह जाएगा। हमें क्या करना है, चेंज करने के बाद, यहाँ पे चेंज करने के बाद आपको सेव करना है। जब आप सेव कर देंगे, जैसे यहाँ पे मैंने डाला, इसे अब सेव करूंगा, जब हम इसे सेव कर देंगे उसके बाद जब इस पर डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे पिक्चर आपका चेंज हो गया है। तो हम इसे फिर से पिक्चर को चेंज कर देते हैं और इसे सेव कर देते हैं। इसमें एक इशू और था। क्या इशू था कि जब हम यहाँ पे कोई पे अपडेट करने जा रहे थे, अगर हम यहाँ पे कुछ भी अपडेट करते तो जैसे इस, जैसे ही आप सेव करते हैं ना तो क्या हो रहा था कि इस कॉलम में, जो ये कॉलम है, यहाँ पे क्या हो रहा था, ये डेट हट जा रहा था। तो बहुत सारे लोगों का कमेंट भी आया था कि यहाँ पे इशू आ रहा है। तो इसका रीजन क्या था, देखिए बेसिकली हम अननेसेसरी कोड को दोबारा रन कर रहे थे। यहाँ पे आप देखेंगे कि ये जो आइटम यहाँ पे ऐड हो रहा था, आप देखेंगे ये जो ऐड है, अगर ये आप ऐड नहीं भी करते हैं ना, इस कोड को आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। तो इसको अगर आप डिलीट भी कर दे तो आपका कोई इशू नहीं होगा। क्यों नहीं होगा तो मैं बताता हूँ। मान लीजिए कि इसको हम कमेंट कर देते हैं कि रिसीट आईडी हम यहाँ पे ऐड नहीं कर रहे हैं। अब हम इसे रन करते हैं। अब यहाँ पे इस पे डबल क्लिक किए, यहाँ पे हम एडिट में गए और इसे सेव किए। तो अब क्या कर रहा हूं मैं, बेसिकली वहां से आपका डाटा क्लियर तो हो रहा है Listbox से, क्योंकि जैसे ही आप इस पे सेव कर रहे हैं, यहाँ पे सेव कर रहे हैं तो क्या हो रहा है कि आपका फॉर्म चेंज हो जा रहा है और चला जा रहा है Listbox में। ऐसा क्यों किया मैंने, क्योंकि अननेसेसरी यहाँ पे जाके फिर से इतना कोड रन करने की जरूरत थी ही नहीं। क्योंकि जब भी कोई डाटा आप अपडेट करते हैं, सपोज that मान लीजिए इसमें हमने चेंज क्या किया है वो समझ लीजिए कि सपोज that मान लो कि यहाँ पे, यहाँ पे हम डाटा को सेव करते और कंटिन्यूअसली दिखता रहता, तो होता क्या कि यहाँ तो चेंज हो जाता, यहाँ भी चेंज हो जाता, लेकिन इस वाले सेक्शन में नहीं दिखता। आप देख रहे होंगे जब हम यहाँ से बैक कर रहे हैं या एडिट करके सेव कर रहे हैं तो भी ऑटोमेटिक फर्स्ट पेज पे आ रहा है। वो मैंने इसीलिए किया था जिससे कि हमारा यहाँ का जो कोड है वो बच गया, जो एडिशनल हमने डाला था उससे हमने यहाँ पे हटा दिया इस कोड को। अब इससे क्या है समझिए, अब थोड़ा सा इसका रीजन क्या है।
जब भी हम डाटा सेव करते हैं तो हमें क्या होना चाहिए कि जैसे ही डाटा सेव हो हमारे मेन लिस्ट पे डाटा आ जाए। और बाकी इस पे डबल क्लिक का तो हमने बनाया ही था कि किसमें कहाँ जाके ऐड होना है। तो जैसे ही हम इस सीट से इस सीट पे आएंगे, इस पे से जैसे ही हम इस पे जाएंगे तो यहां से डायरेक्ट वहां पे जाने का मतलब कि पेज थ्री पे जाने का कोई रास्ता है नहीं। रास्ता क्या है केवल कि जब तक हम इस पे डबल क्लिक ना करें, और जैसे ही डबल क्लिक करेंगे तो क्या होगा, हमारा सारा डाटा फिर से ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी हमने यहाँ पे कोड लिख रखा है जो कि पिछले वीडियो में इसके बारे में पूरा डिटेल से बताया गया। बट इसमें क्या एक ऐड हुआ है, एक और कॉलम ऐड हुआ है जो कि मैंने बताया है। तो ये चीज हुआ था। अब होता है कि ये बैक जाएगा कैसे, तो चलिए यहाँ पे सेव होने के बाद हमने यहाँ पे लास्ट में ये देखिए मल्टी पेज के पेज को बदल दिया, यानी मल्टी पेज वन को हमने कहाँ पे ले गए, जीरो वैल्यू पे। जीरो वैल्यू का मतलब कि पहला, उस मल्टी पेज के पहले पेज पे हम मूव करा दिए। उसी तरह यहाँ पे भी अगर आप बैक करते हो तो ये डायरेक्ट जीरो पे ही जाएगा। क्यों जीरो पे जाएगा कि मान लो कि आपने यहाँ पे कुछ चेंजेज किया, अब हम यहाँ पे एडिट किए, तो जैसे ही हम चाहते हैं कि ये जब यहाँ से भी कुछ बैक करे ना तो ऑटोमेटिक यहीं पे आए। अब हम आगे चलते हैं कि यहाँ पर जो दिख रहा है जहां पे हम एडिट नहीं कर पा रहे हैं रिसीट को, ये कैसे हुआ। तो ये भी बहुत सिंपल है, एक दो लाइन का कोड इसमें लिखा गया है। क्या लिखा गया है, यहाँ पर हमने ऑलरेडी कोड बना रखा था उस फॉर्म को ओपन करने के लिए, दिखाने के लिए। अब हमें करना क्या था कि जैसे ही हम इस वाले में जो यहाँ पे कोड लिखा हुआ है ना डबल क्लिक पे, ये वाला कोड, यही कोड केवल वहां पे हम कॉपी करके ले गए थे और कहां पे डाले थे, इस पेज टू के Listbox के डबल क्लिक पे सेम यही चीज हमने पेस्ट कर दिया था एज इट इज, केवल Listbox का नाम चेंज कर दिया था। उसके साथ लास्ट में यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट कोड लिखा था। वो क्या लिखा था कि इस यूजर फॉर्म में जो ये सेव बटन है, ये सेव बटन का नाम क्या है, सेव बटन। इस बटन को हमने कहा कि जब हम इस Listbox से डबल क्लिक करें तो हमारा जो बटन है सेव बटन वो दिखाई ना दे। जब बटन ही नहीं दिखाई देगा तो डाटा सेव नहीं होगा। तो यही था मेरा लास्ट वीडियो जिसमें हमने data entry का कंप्लीट कर लिया था, सारा कंप्लीट हो गया था। अब केवल बचा हुआ है रिपोर्ट जनरेट करना है एंड रिसीट जनरेट करना, जिसके बारे में हम इस सैटरडे को आपको बताएंगे। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको लगता है कि ये एप्लीकेशन यूजफुल है तो प्लीज इसे कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए इसी के साथ धन्यवाद।